सो हेलो दोस्तों, बात करेंगे यहाँ पर बैंक निफ्टी की एनालिसिस की, जो बैंक निफ्टी में कल कैसे कहाँ से मूवमेंट्स को कैच करना चाहिए उसकी बात करेंगे। जिसमें यहाँ पर देखेंगे कि सबसे पहले डिफरेंट टाइम फ्रेम की बात करेंगे, उसके बाद down side momentum, upside momentum, flat opening, gap down, gap up, no trading zone और समरी, लास्ट में कंक्लूजन कि क्या करना चाहिए। ये सारे टॉपिक्स पर बात करेंगे कि कल मार्केट में ये सिनारियो होता है तो कैसे मार्केट में ट्रेड्स करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि बैंक निफ्टी यहाँ पर देखेंगे एक चैनल में ट्रेड्स कर रहा है। आप देखेंगे यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर, यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर है ये, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये एक चैनल में ट्रेड्स कर रहा है बैंक निफ्टी। और आप लोग देखेंगे कि नियर, नियर अबाउट पचास हज़ार के आसपास यहाँ पर बैंक निफ्टी पहुँच चुका था, ठीक है, बैंक निफ्टी। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि डेली टाइम फ्रेम पर मार्केट्स यहाँ पर है ना, यहाँ पर अगर देखेंगे, जैसे मैंने आपको निफ्टी के एनालिसिस में बताया कि थमा हुआ है, वहीं पर रुका हुआ है, इलेक्शंस मंथ चल रहा है और इंडिया विक्स भी हाई है। तो कल कैसे बैंक निफ्टी में ट्रेड्स करेंगे, तो आइए पहले देखते हैं। यहाँ पर डेली तो यहाँ पर चेक कर लिए, वीकली और मंथली चेक कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं वीकली पे क्या हिसाब किताब है। वीकली पे देखेंगे तो वो भी यहीं पे अटका पड़ा है। बैंक निफ्टी इतनी जल्दी से गिरने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन जब गिरेगा तो बहुत ही बढ़िया मज़ा आएगा बैंक निफ्टी में। और ये मंथली चार्ट है, मंथली चार्ट में भी देखेंगे तो रुका पड़ा है। जो लास्ट मंथ बैंक निफ्टी ने जिस हिसाब से यहाँ पर एक बुलिश मूवमेंट दिया था, उसके बाद रुका पड़ा है, कहीं खास अभी सेलिंग हुई नहीं है, लेकिन कल के मार्केट्स में देखने को मिलना चाहिए। तो अब यहाँ पर मैं करता हूँ वन आवर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखेंगे कि एक रेंज में चल रहा है, यहाँ पर कंटिन्यूसली अगर देखेंगे तो ये एक रेंज में चल रहा है। जो फ्राइडे को भी यहाँ पर अगर देखेंगे तो मूवमेंट्स डाउन साइड आई थी, जो मैंने आपको बताया था इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने के लिए रेडी है ही नहीं, और डाउन साइड मूवमेंट आई थी। अब रेंज में चल रहा है और एक्सपायरी भी उसकी पास में है। अब यहाँ पर मैं इसको 15 मिनट चार्ट पर करता हूँ तो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा कि बैंक निफ्टी 200 के मूविंग एवरेज के पास रुका पड़ा है, ठीक है। यहाँ पर एक 200 मूविंग एवरेज के पास सपोर्ट लेने की पूरी कोशिश में है। अब क्या करना है यहाँ पर, अब क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। इसको कर देता हूँ मैं, ये देखिए ये सारे लेवल्स आप लोगों के सामने है। याद रखिएगा अगर बैंक निफ्टी ने forty eight thousand, forty eight thousand eight hundred round figure और 48,670 ये यहाँ पर ये रेंज को यहाँ पर ब्रेक डाउन करता है, ब्रेक डाउन करता है तो डाउन साइड मूवमेंट्स के लिए आप लोग रेडी रहना। पुट साइड के जो प्रीमियम है उसको वॉच लिस्ट में लगा के रखना अगर बैंक निफ्टी ये लेवल्स को ब्रेक डाउन करता है।
पर सिनारियो अपना यहाँ पर देखना है, ये सेवन सिनारियो आज डिस्कस करेंगे। वो सेवन सिनारियो में मार्केट किस हिसाब से यहाँ पर ओपन होता है, गैप अप होता है, गैप डाउन होता है, डाउन साइड की मूवमेंट कहाँ से कैच करनी है, सारे सिनारियो पर बात करेंगे। तो अगर ये रेंज अगर यहाँ पर टूटते दिखे हैं तो पुट को यहाँ पर वॉच लिस्ट में लगा के रखना। मान लो कल मार्केट्स में गैप गैप डाउन साइड की मूवमेंट को कैच करना है तो ये रेंज यहाँ पर है 48,800, 48,670। अपसाइड की मूवमेंट को कैच करना फ्रूटफुल नहीं रहेगा, पर फिर भी डिस्कस करेंगे। ये नो ट्रेडिंग जोन के ऊपर होना चाहिए, ये जो नो ट्रेडिंग जोन है इसके ऊपर ऊपर होना चाहिए मार्केट, तो ही यहाँ पर देखेंगे कि अपसाइड की मूवमेंट्स को कैच करने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, यहाँ पर रेंज निकल के आ रहा है forty nine thousand two hundred twenty two, लेकिन 49,000 के ऊपर यहाँ पर टिक जाएगा तो बुल थोड़े एक्टिव हो गए। लेकिन याद रखना कोई हैवी क्वांटिटी नहीं होनी चाहिए, बुल एक्टिव ज़रूर होते हैं लेकिन आपको हैवी क्वांटिटी नहीं रखना है, सिर्फ और सिर्फ स्काल्पिंग अगर ऐसा कुछ होता है तो नो ट्रेडिंग जोन के ऊपर रहता है तो ठीक है। ज़्यादातर डाउन साइड में फ्रूटफुल मूवमेंट्स देखने मिलेगी, क्योंकि बिगर टाइम फ्रेम पर निफ्टी भी इतना इंटरेस्टेड नहीं है अभी, इलेक्शंस का टाइम चल रहा है, मार्केट में एक हेल्दी करेक्शंस देखने को मिलना चाहिए। अच्छा, फिर अगर फ्लैट ओपनिंग हो गई तो फ्लैट ओपनिंग हो गई, नो ट्रेडिंग जोन के नीचे है, लेवल टूटने का इंतजार करें, दैट्स इट, एक डाउन साइड मूवमेंट्स देखने मिल जाए। अगर sir gap up gap down हो गया तो क्या करेंगे? अच्छा, गैप डाउन हो गया तो यहाँ पर देखना है कि कौन से ये रेंज के अंदर गैप डाउन हो रहा है या रेंज के बाहर गैप डाउन हो गया। अगर रेंज के बाहर गैप डाउन हो गया तो यहाँ पर रिटेस्ट का वेट्स करेंगे, उसके बाद ही देखेंगे। अगर वो गैप डाउन हो गया और वहीं पर ही रेंज बनाया, जैसे मान लो ऐसी रेंज बनाता है ना, ऐसी ऐसी वाली रेंज बनाता है या फिर बॉक्स कैंडल क्राउडिंग्स बनाता है, तो वेट कर लेना है अगर इतना बड़ा गैप डाउन हो गया तो। अगर सिंपली ओपन होता है फ्लैट ओपनिंग तो फिर डाउन साइड के लिए मूवमेंट्स अपने को फर्स्ट हाफ में ही देखने मिल जाएगी, पर सिंपली ओपन नहीं होता है, गैप डाउन होता है तो सब्र रखिएगा, बहुत जल्दबाजी इंपल्सिव डिसीजन मत लेना। और अगर गैप अप हो गया तो, तो भी वेट कर लेना यहाँ पर, अगर ये रेंज तोड़ के नीचे आ जाता है तो अपने नो ट्रेडिंग जोन के पास यहाँ पर, नो ट्रेडिंग जोन के पास यहाँ पर आएगा। अगर गैप, गैप अप होता है तो गैप अप होने के बाद सस्टेन होना चाहिए लेवल के आसपास, तो ही यहाँ पर अपसाइड के लिए मूवमेंट्स चेक देखेंगे कि भाई अपसाइड के मूवमेंट है। लेकिन मैं आप लोगों के साथ लाइव स्ट्रीम में हूँ ही, यहाँ पर लाइव स्ट्रीम में आप लोगों को बिल्कुल डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेवल टू लेवल फॉलो करना है। ये लेवल्स आप लोग नोट करके रखना। अगर बैंक निफ्टी ने ये लेवल्स तोड़ दिया है तो डाउन साइड मूवमेंट्स यहाँ पर वीकनेस ज़्यादा शो हो जाएगी, वीकनेस ज़्यादा दिखेगी, पुट के प्रीमियम्स यहाँ पर इंक्रीज होते हुए दिखेंगे। आप लोगों को वॉच लिस्ट में लगा के रखना है कि यहाँ पर पुट का प्रीमियम्स किस हिसाब से इंक्रीज होता है, कौन सा लेवल्स टूट रहा है, वहाँ से आपको देखना है। अगर मल्टीपल लॉट है तो लेवल्स एक लेवल टूटने पर दूसरे लेवल पर पार्शियल बुकिंग कर लेना चाहिए। पार्शियल बुकिंग मीन्स चार लॉट आपके पास हैं, आपको दो लॉट्स यहाँ पर बुक कर लेने चाहिए, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखना। लाइव स्ट्रीम में हूँ, आप लोग डायरेक्ट मुझसे बात भी कर सकते हैं, डायरेक्ट वहाँ पर जो भी आप लोग मैसेज करेंगे सभी लोगों का आपको आंसर मिलेगा। तो आप लोगों को मार्केट से डरना नहीं है बिल्कुल भी, लेवल टू लेवल फॉलो करना है। देखो याद रखें, दस में से आठ बार सही होते हैं तो दो बार गाड़ी ठुकती है, पर उसमें आप लोगों को टेंशन लेना नहीं है, ठीक है। पर ये आठ बार जो है वो सही होने चाहिए, एनालिसिस तगड़ी होनी चाहिए, लेवल्स टू लेवल्स फॉलो करना है, बाकी बिल्कुल डरना नहीं है। लाइव में आप लोगों से मुलाकात होगी। सो कंक्लूजन लास्ट में यही है, नो ट्रेडिंग जोन में ट्रेड्स नहीं करना है। ये रेंज में जो है फोर्टी नाइन थाउजेंड, उसमें यहाँ पर आप लोगों को ट्रेड नहीं करना है। फोर्टी नाइन थाउजेंड से forty eight thousand nine hundred and thirty ये लेवल्स में बीच में ट्रेड्स मत करना। ये लेवल्स के नीचे आता है कमज़ोरी और बढ़ जाएगी। यहाँ पर forty eight thousand eight hundred से कमज़ोरी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी, तो फिर ये ना हो जाएगा आप लोगों से मूवमेंट मिस हो गया, ठीक है। लेवल्स टूटते जाए, आप लोग को यहाँ पर इंडिकेशन मार्केट देते रहेगा कि यहाँ से मैं और कमज़ोर हो रहा हूँ, इंडिकेशन मार्केट देते रहता है। लेवल टू लेवल फॉलो करना है। तो ये लेवल्स कौन से हैं डाउन साइड वाले, फोर्टी एट थाउजेंड एट हंड्रेड वाला और forty eight thousand forty eight thousand six hundred seventy वाला, ठीक है। ये रेंज है, ये रेंज में मार्केट कमज़ोर होते हुए दिखेगा। इधर भी यहाँ पर एक मूवमेंट्स बनेगी, इसके नीचे भी और मूवमेंट्स, इसके नीचे अगर जाए तो ऐसे रिटेस्ट करके फिर आए तो और बढ़िया मूवमेंट्स देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आप लोगों से लाइव में मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय, जय हिंद दोस्तों।